नमस्ते, मैं हूँ आचार्य प्रतिष्ठा। बच्चे घर पर और पूरा दिन गैजेट्स का इस्तेमाल, पढ़ाई भी ऑनलाइन, खेल भी ऑनलाइन, रिश्तेदारों से बातें भी ऑनलाइन, फिर टेलीविज़न भी स्क्रीन पर, बाहर नहीं जा सकते और ये सब करते करते बच्चों की आंखों पर इसका बहुत दुष्प्रभाव पड़ रहा है और बच्चों की क्यों, बड़ों की भी आंखों पर इसका दुष्प्रभाव पड़ रहा है। आज मैं आपको कुछ ऐसी आसान सी योग की क्रियाएं बताने जा रही हूँ जो आप बच्चों को भी कराएं, खुद भी करें और आप देखेंगे कि आपकी आंखों की रोशनी बेहतर होने लगेगी। हमारे साथ हैं देवी प्रत्यक्षा जो आपके साथ डेमॉन्स्ट्रेट करेंगी और हमारे साथ ही आपको दिखाएंगी कि कैसे इन क्रियाओं को बच्चे बहुत सुगमता से, आसानी से खेल खेल में कर सकते हैं। त्राटक की इन क्रियाओं को करने के लिए हम कमर को सीधा रखते हुए बैठते हैं और मेक श्योर कि लाइट सामने से आपकी आंख में ना पड़े, पीछे से आए और जहाँ बहुत ज़्यादा धूल हो, बहुत तेज़ हवा हो, वहाँ इनका अभ्यास नहीं करना चाहिए। फर्स्ट स्टेप के लिए हम राइट हैंड को ऐसे सामने ले जाएंगे और राइट हैंड का भी जो नाखून का, अंगूठे के नाखून का चमकता हुआ भाग है उसको अपलक दृष्टि से देखना, आंखें खोल करके अच्छे से, और फिर राइट हैंड को राइट साइड ले जाना और जहाँ तक आपको वो क्लियरली विजिबल है वहाँ तक लेकर के जाना, थोड़ी देर रुकना और फिर हाथ को वापस ले आना। आँख को बंद कर लेंगे और लेफ़्ट हैंड को सामने ले आएंगे, राइट को वापस ले आएंगे। अब लेफ़्ट हैंड को लेफ़्ट साइड लेकर के जाना, जहाँ तक क्लियरली विजिबल है वहाँ तक, और फिर हाथ को वापस ले आना, आंख बंद कर लेना, हाथ को रिलैक्स कर देना। इसका अभ्यास आप चार बार करेंगे, ये पहला स्टेप है। दूसरे स्टेप में हम हाथ को इस तरह से आगे फैलाते हैं और इसको नज़दीक लाएंगे नाक के। जब कोई चीज़ बहुत दूर होती है तो भी क्लियर नहीं नज़र आती, जब बहुत पास होती है तो भी क्लियर नहीं नज़र आती, तो इसलिए इसको धीरे धीरे उतना नज़दीक लाना जहाँ तक आपको ये क्लियरली विजिबल है, और फिर धीरे धीरे इसको दूर ले जाना। हाथ को चेंज कर लेंगे, आंख बंद करके। अब लेफ्ट हैंड सामने है, फिर से नज़दीक लेकर के आना और फिर दूर ले जाना, आंख बंद कर लेंगे। इसको भी हम चार बार दोहराएंगे। तीसरे स्टेप में हम आई बॉल्स को अपने टिप ऑफ द नोज़ पर ले आते हैं और आई बॉल से एक बड़ा सर्कल बनाते हैं क्लॉकवाइज एंड एंटी क्लॉकवाइज। अपने टिप ऑफ द नोज़ पर आई बॉल्स को लाना, फिर आई बॉल्स को लेफ्ट ले जाना, लेफ्ट साइड अप ऊपर, फिर right up, right side, right down, tip of the nose और आंखें बंद। फिर से आई बॉल्स को टिप ऑफ द नोज़ पर लाना और अब राइट साइड से सर्कल बनाएंगे, down side up side down, tip of the nose और आंखें बंद।
अगले स्टेप में इसको भी हम चार बार दोहराएंगे। अगले स्टेप में सामने देखना और आइज़ को ब्लिंक करना, ब्लिंकिंग करते जाना, पलक झपकते जाना। Thirty seconds of free blinking, blinking करते जाएंगे, करते जाएंगे, करते जाएंगे और फिर इस तरह से अपनी हथेलियों की कटोरी बना लेंगे, ऐसे करके। वेरी गुड। ऐसे हथेलियों की कटोरी बना करके इस कटोरी को आंखों पर टिका देंगे। आंखें खुली रहेंगी, आंखों को बंद नहीं करना है। ऐसे में जो भी अंधेरा, जो भी वार्मथ आपको अनुभव हो रही है उसको देखना, अनुभव करना। फिर आंखें बंद करके हाथों को हटा लेंगे। जब आप हाथों को हटाएंगे तो आप देखेंगे कि आपको कोई भी कलर नज़र आएगा, इधर it will be orange और रेड, कोई भी सन कलर, उस पर मेडिटेट करना, कलर मेडिटेशन करना और फिर धीरे से आंखों को खोल देना। ये इतना आसान सा काम हम लोगों ने यहाँ पर आपको दिखाया है। आप सब बच्चे घर पर इसका ज़रूर अभ्यास करें। एक काम बच्चे ज़रूर करें कि इस तरह से एक आई कप ले आइए। ये आई कप बहुत ईजीली मिल जाता है। इस आई कप में घर का शुद्ध गुलाब जल, और अगर घर का गुलाब जल ना हो, मार्केट का कोई प्रोडक्ट हम यूज़ नहीं करेंगे, तो फिर फ्रेश पानी लेकर के और ऐसे इसमें पानी भर लेंगे और फिर अपनी आंखों को इसमें डाल करके ब्लिंक करेंगे। फिर ऐसे दूसरी आंख को इसमें डाल करके ब्लिंक करेंगे। ये दिन में छः सात बार आपको करना है और तीन बार एक काम ज़रूर करना है। आप पानी को मुंह में भर लीजिए इस तरह से और फिर पानी लेकर के अपनी आंखों में पानी के छपके मारने, स्प्लैश करना है वाटर को आइज़ में। ये आसान सा काम दिन में तीन बार कर लीजिए बस। और रात को सोने से पहले दूध पीजिए और अगर आप अपनी आंखों को हेल्दी रखना चाहते हैं तो रात को बादाम भिगोइए और सुबह उन बादाम को अच्छे से पीस करके उसको दूध में बॉईल करके first thing in the morning should be this बादाम मिल्क। ये बहुत छोटी छोटी सी आसान सी क्रियाएं आप कीजिए, अपने बच्चों को भी स्वस्थ रखिए और ख़ुद भी स्वस्थ रहिए।